Hello students, welcome back to Shubham lecturer channel. तो स्टूडेंट, इस video में हम कन्हैयालाल मिश्र प्रभाकर जी के जीवन परिचय के बारे में डिस्कस करेंगे। इस video में हम जानेंगे कन्हैयालाल मिश्र प्रभाकर जी के जीवन परिचय, साहित्यिक परिचय, कृतियां यानी कि उनकी रचनाएं और साहित्य में स्थान, ये सभी मैं इस video में डिस्कस करूंगा। तो इस video में हम जानेंगे कि जीवन परिचय यानी कि इनका जन्म कब हुआ, इनके पिता का क्या नाम था, कैसी शिक्षा दीक्षा थी, इनकी मृत्यु कब हुई। ठीक है, साहित्यिक परिचय और कृतियां में समझेंगे कि इन्होंने कौन कौन सी रचनाएं लिखी हैं। तो इस video को लास्ट तक देखते रहिए अगर आपको इनका जीवन परिचय अच्छे से समझना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए जीवन परिचय, इसका PDF भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा। तो देखिए क्या है, कन्हैया लाल मिश्र प्रभाकर का जन्म कब हुआ था? 1906 ईस्वी में। ठीक है, 1906 याद रखिएगा। कन्हैयालाल मिश्र प्रभाकर जी का जन्म 1906 ईस्वी में देवबंद, देवबंद ये एक स्थान है जो कि सहारनपुर में है। तो देवबंद सहारनपुर के एक साधारण ब्राह्मण परिवार, परिवार में हुआ था। ठीक है, तो पहले एक लाइन आप अच्छे से समझिए कि कन्हैयालाल मिश्र प्रभाकर जी का जन्म कब हुआ था? सन 1906 ईस्वी में। कहाँ हुआ था? देवबंद सहारनपुर के एक साधारण ब्राह्मण परिवार में हुआ था। ठीक है, दो मेन पॉइंट है इसमें, 1906 ईस्वी और देवबंद सहारनपुर। ठीक है, आगे देखिए, इनके पिता का नाम पंडित रमादत्त मिश्र था। ठीक है, यानी कि जो इनके पिताजी थे उनका नाम था पंडित रमादत्त मिश्र। ठीक है, तो ये इनके पिताजी का नाम था, इसको भी याद रखिएगा। ये कर्मकांडी ब्राह्मण थे, यानी कि ये एक ब्राह्मण थे। इनके घर की आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं थी। ठीक है, इनके घर की जो आर्थिक स्थिति है वो अच्छी नहीं थी। आर्थिक स्थिति मतलब रुपए पैसे की जो है कमी थी, बहुत अच्छी नहीं थी। इन्होंने स्वाध्याय से ही हिंदी, संस्कृत तथा अंग्रेजी भाषाओं का गहन अध्ययन किया तथा कुछ समय तक खुर्जा की संस्कृत पाठशाला में शिक्षा प्राप्त की। यानी कि जब इनकी आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं थी तो इन्होंने घर पर ही रहकर स्वाध्याय से ही हिंदी, संस्कृत और इंग्लिश यानी कि अंग्रेजी भाषा का गहन अध्ययन किया और कुछ समय तक इन्होंने खुर्जा, ये एक पाठशाला है जो कि संस्कृत पाठशाला है, इसमें इन्होंने शिक्षा प्राप्त की। तो ये है आपका इतना टॉपिक। अभी मैं एक बार आपको अच्छे से बताऊंगा छोटे से वर्ड में। ठीक है, आगे देखिए, आगे क्या हुआ इनके जीवन में। राष्ट्रीय नेता आसफ अली, एक नेता थे, राष्ट्रीय नेशनल जो है लीडर थे आसफ अली, उनका जो है व्याख्यान सुनकर इन्होंने अपना शेष जीवन राष्ट्र सेवा के लिए अर्पित कर दिया। यानी कि जो राष्ट्रीय नेता आसफ अली थे उनका एक स्पीच इन्होंने सुना, एक व्याख्यान सुना, ठीक है, एक भाषण सुना, जिससे बहुत अधिक प्रेरित हुए। और जब बहुत अधिक प्रेरित हुए तो क्या किया इन्होंने, अपना जो है जीवन वो राष्ट्र सेवा के लिए अर्पित कर दिया। ठीक है, और क्यों किया? क्योंकि ये जो है भारत को स्वतंत्र कराना चाहते थे। आगे देखिए क्या हुआ, इन्होंने जो है भारत की स्वतंत्रता स्वतंत्र होने के बाद इन्होंने स्वयं को पत्रकारिता में लगा दिया। यानी कि जब भारत स्वतंत्र हो गया, जब इनका इन्होंने भाषण सुना था तो इन्होंने राष्ट्र सेवा करने की सोच ली, ठीक है? और तब भारत आज़ाद नहीं था। जब भारत आज़ाद हो गया तो इन्होंने अपना जो है पत्रकारिता में अपना जीवन, अपना जो है लाइफ उसमें लगा दिया, ठीक है? आगे देखिए क्या है, इनकी मृत्यु कब हुई? तो 9 मई उन्नीस सौ पंचानबे ईस्वी को इस महान साहित्यकार का निधन हो गया। तो देखिए ये था इनका जीवन परिचय। अभी मैं साहित्यिक परिचय के बारे में डिस्कस करूंगा। तो जीवन परिचय में क्या-क्या चीजें हैं। इनका जन्म हुआ था 1906 में। कहाँ हुआ था? देवबंद में। पिता का नाम क्या था? पंडित रमादत्त मिश्र। और इन्होंने किसका अध्ययन किया? अंग्रेजी भाषा, अंग्रेजी, हिंदी, संस्कृत का, ठीक है। कहाँ इस, इन्होंने शिक्षा प्राप्त की? खुर्जा की संस्कृत पाठशाला, ये एक जो है पाठशाला है यहाँ पर। और क्या किया इन्होंने आगे? आसफ अली जो कि राष्ट्रीय नेता थे, उनका जो है भाषण सुनकर इन्होंने अपना शेष जीवन राष्ट्र सेवा के लिए अर्पित कर दिया। और जब भारत आज़ाद हो गया तब इन्होंने अपना जो जीवन है वो पत्रकारिता में लगा दिया। और 9 मई उन्नीस सौ पंचानबे को आखिरकार इस महान साहित्यकार का निधन हो गया। तो ये इनका मृत्यु है। तो जन्म मृत्यु अच्छे से याद करिएगा। पिताजी का नाम कहाँ हुआ था जन्म, इसको भी सबको याद कर लीजिएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब हम देखते हैं साहित्यिक परिचय। साहित्यिक परिचय में हम क्या लिखते हैं, जो ये अपने जो है जब इन्होंने रचनाएं की हैं, किस किसमें की हैं, क्या हैं ये निबंधकार हैं या फिर कौन है, तो इनका परिचय हम यहाँ पर देंगे कि इन्होंने जो है साहित्य के स्थान, साहित्य में किस प्रकार से कार्य किया है। तो देखिए साहित्यिक परिचय में हम क्या लिखेंगे, हिंदी के श्रेष्ठ संस्मरणकारों, रेखा चित्रकारों और निबंधकारों में प्रभाकर जी का महत्वपूर्ण स्थान है। यानी कि जो ये है वो संस्मरण भी लिखते थे, रेखा चित्र भी लिखते थे और निबंध भी लिखते थे, ठीक है, लिखते हैं, इसीलिए इनका इन तीनों में महत्वपूर्ण स्थान है, ठीक है। तो ये इनका जो है परिचय हो गया, साहित्य में किस प्रकार का परिचय है। तो ये हिंदी के श्रेष्ठ संस्मरणकारों, रेखा चित्रकारों, निबंधकारों में जो है इनका महत्वपूर्ण स्थान है। आगे देखिए इनकी रचनाओं में कलागत आत्मपरकता, चित्रात्मकता और संस्मरणात्मकता को ही प्रमुखता प्राप्त हुई है। यानी कि जो इन्होंने अपनी रचनाएं की हैं उसमें आत्म, आत्मपरकता, चित्रात्मकता और संस्मरणात्मकता को ही जो है इन्होंने प्रमुख माना है, ठीक है। तो ये इनका साहित्यिक परिचय है। आप भी साहित्य में और कुछ भी लिख सकते हैं कि स्वतंत्रता आंदोलन के दिनों इन्होंने स्वतंत्रता सेनानियों के अनेक संस्मरण लिखे। इस प्रकार संस्मरण, रिपोर्ताज और पत्रकारिता के क्षेत्र में प्रभाकर जी की सेवाएं जो हैं वो चिर स्मरणीय हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से आप इसे आसानी से लिख सकते हैं। इसका PDF मैं जब दे दूंगा तो इसको पहले आप मेरे वीडियो से अच्छे से समझ लीजिए, उसके बाद में PDF आप लोग जाकर डाउनलोड कीजिए, उसको एक दो बार पढ़िए, आपको अच्छे से याद हो जाएगा। इसके बाद हम जानेंगे इन्होंने अपनी रचनाएं कौन कौन सी की हैं, इनकी कृतियां क्या हैं। तो चलिए उसके बारे में डिस्कस करते हैं।
तो देखिए स्टूडेंट, इनकी जो कृतियाँ हैं या रचनाएँ हैं वो कौन कौन सी हैं, किन किन क्षेत्रों में इन्होंने अपनी रचनाएँ की हैं। तो कृतियाँ यानी कि रचनाएँ क्या है, प्रभाकर जी के कुल नौ ग्रंथ प्रकाशित हुए हैं, यानी कि इन्होंने कुल नौ रचनाएँ की हैं, ठीक है। कौन कौन सी रचनाएँ हैं वो मैं बताऊंगा। तो यहाँ पर इन्होंने रेखा चित्र भी लिखा है, लघु कथा भी, संस्मरण भी और ललित निबंधों को भी इन्होंने लिखा है। तो कौन कौन से हैं उनको मैं is video में मैं आपको बता देता हूँ। तो जैसे रेखा चित्र में इन्होंने लिखा है नई पीढ़ी के विचार, नई पीढ़ी के विचार, ठीक है। और क्या लिखा है इन्होंने, जिंदगी मुस्कुराई, जिंदगी मुस्कुराई, ठीक है। और क्या लिखा है इन्होंने, माटी हो गई सोना, माटी हो गई सोना, ठीक है। और एक और है भूले बिसरे चेहरे, भूले बिसरे चेहरे। तो इनको आप लोग सिर्फ देखिएगा मत, इनको अच्छे से तैयार भी कर लीजिएगा, देखने से काम नहीं चलने वाला, ठीक है। अच्छे से इन्हें समझ लीजिएगा, PDF download करके अच्छे से पढ़ लीजिएगा, क्योंकि अगर आप इसे तैयार कर लेंगे तो जो आपका आगे साहित्य में जो बहुविकल्पीय प्रश्न पूछे जाते हैं वो भी आपके कुछ क्लियर हो जाएंगे। जैसे इस प्रकार से पूछा जाता है कि भूले बिसरे चेहरे किसकी रचना है, तो चार ऑप्शन दे दिया जाएगा, तो आपको सही ऑप्शन क्लिक करना होगा। तो आप लिख सकते हैं अगर आपको पता है कन्हैयालाल मिश्र प्रभाकर जी की। आगे देखिए इन्होंने लघु कथा भी लिखा है। लघु कथा में इन्होंने लिखा है आकाश के तारे, आकाश के तारे, ठीक है। और लिखा है इन्होंने धरती के फूल, धरती के फूल, ठीक है। इन दो रचनाओं को इन्होंने लघु कथा में लिखा है। अभी मैं रचनाएं गिनूंगा, नौ रचनाएं मैंने कहा इन्होंने लिखा है, तो नौ भी मैं काउंट करूंगा। उसके बाद में संस्मरण भी इन्होंने लिखा है। संस्मरण में लिखा है दीप जले शंख बजे, शंख बजे, ठीक है। तो संस्मरण में इन्होंने लिखा है दीप जले शंख बजे। तो ये आपकी कृतियां हो गई। अभी ललित निबंध भी इन्होंने लिखा है। ललित निबंध में दो रचनाएं इन्होंने की हैं, वो क्या है देखिए, छड़ बोले कण मुस्कुराए, छड़ बोले कल मुस्कुराए, ठीक है। और एक और लिखा है इसमें बाजे पायलिया के घुंघरू, ठीक है। ये दो रचनाएं इन्होंने ललित निबंध में की हैं। तो सीधा सीधा हम बात करें तो इन्होंने रेखा चित्र लिखा, लघु कथा लिखी, संस्मरण लिखा और ललित निबंध को लिखा है। रेखा चित्र में इन्होंने क्या क्या लिखा है, नई पीढ़ी के विचार, जिंदगी मुस्कुराई, माटी हो गई सोना और भूले बिसरे चेहरे, चार रचनाएं, ठीक है। लघु कथा में क्या होगा, आकाश के तारे, धरती के फूल, चार दो छह रचनाएं। संस्मरण में क्या होगा, दीप जले शंख बजे, सात रचनाएं। ललित निबंध में क्या हो गया, छड़ बोले कर कड़ मुस्कुराए और बाजे पायलिया के घुंघरू, यानी कि दो इसमें नौ, कुल मिलाकर इन्होंने नौ ग्रंथ नौ रचनाएं इन्होंने लिखी है, ठीक है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और एक नौ, ठीक है। समझ में आया, कृतियां समझ में आई। ऐसे आप लोग अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। डिस्क्रिप्शन में लिंक मैं दे दूंगा PDF का, वो भी जाकर डाउनलोड कर लीजिएगा। लास्ट टॉपिक हमारा आता है कि हिंदी साहित्य में स्थान, यानी कि आपको तो 80 वर्ड में लिखना होता है, कोई दिक्कत नहीं है, 80 शब्द में, ठीक है, आप लिख सकते हैं। तो ये मैंने बहुत ज़्यादा शॉर्टकट, यानी कि कुछ शॉर्टकट मैंने किया है, क्योंकि अगर आप मैं पूरा लिखा था तो वो कम से कम दो तीन सौ वर्ड में लिखाना होता, ठीक है। तो 80 वर्ड में आपको लिखना है, तो थोड़ा सा ज़्यादा कम हो सकता है। देखिए हिंदी साहित्य में स्थान में क्या लिखना है आपको कि हिंदी साहित्य में इनका कौन सा स्थान है। जैसे देखिए कन्हैयालाल मिश्र प्रभाकर जी मौलिक प्रतिभा संपन्न गद्यकार थे, ठीक है। इन्होंने हिंदी गद्य की अनेक नई विधाओं पर अपनी लेखनी चलाकर उसे समृद्ध किया है। यानी कि इसमें आपको बताना है कि ये कौन थे, क्या किया है इन्होंने, इसको बताना है, ठीक है। तो कन्हैयालाल मिश्र प्रभाकर मौलिक प्रतिभा संपन्न गद्यकार थे, यानी कि गद्यकार थे ये प्रतिभा संपन्न, और इन्होंने जो है हिंदी गद्य की अनेक नई विधाओं पर, विधा जैसे क्या हो गया, संस्मरण, कहानी, निबंध, ठीक है, सब विधाएं हैं, में अपनी लेखनी चलाकर उसे समृद्ध किया है। इस प्रकार से आप कन्हैयालाल मिश्र प्रभाकर जी का पूरा लाइफ आप लिख सकते हैं, पूरी जीवनी लिख सकते हैं, जीवन परिचय को लिख सकते हैं। तो ऐसे ही आप लोग लिखेगा और लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, PDF भी डाउनलोड कर लीजिएगा। तो इससे पहले अगर आप वीडियो को आपने लाइक नहीं किया तो कर दीजिए, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। कोई भी डाउट है आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं।